गज्बा सौधा नौलखी मंदिर के दाइत्व को लेकर बढ़ रहा विवाद हुआ खत्म दो महंतों के बीच बड़े दिनों से चल रहा विवाद को आखिरकार विराम लगी गया नौलखी राधाम मंदिर का दाइत्व महंत राम मनोहर दास को सुपा गया इस मन्दर के पूर्व महंत नरहरी दास थे लेकिन उनके अस्वस्थ होने के चलते डॉक्टर राम कमल दास विदामती ने नौलखी मंदिर धाम का दायत्व देख रहे थे वहीं उक्त संतों में दायत्व को लेकर विवाद की स्थिती बन रही थी विवाद को देखते हुए नागरिकों की मौझूदगी में एक बैठक में नए महंत राम मनोहर दास को सभी धादू संतो एवं गंजबा सौधा नगर के सभी धर्म प्रेमियों के मत से नौलखी मंदिर का दायत्व सौपा गया विदिशा के गंजबा सौधा में दो महंतों के दायत्व को लेकर विवाद की स्थिती उस समय बन गई जब डॉक्टर राम कमल दास वेदान्ती ने नौलखी मंदिर धाम का दायत्व अपने हाथों में ले लिया है लेकिन कहा जाता है कि यह दायत्व के सहमती किसी से नहीं ल कर अंत में डॉक्टर राम कमल दास वेदान्ती ने नौलखी मंदिर का दायत्व राम मनोहर दास को सौप दिया इसके बाद वहे बैठक से चले गए आपको बता दें कि नौलखी मंदिर के महंत बड़े दिनों से अस्वस्त चल रहे हैं जिनके चलते मंदिर का दायत्व रा था विवाद का मुठ के कारण हमको माना जा रहा था। तो हम भी जा रहे हैं यहां से लविवाद ही इस चान्त हो रहता है। अब विवाद बास्ताम में यह था कि वो सोचा लेकी और दिक बढ़ गया था लेकिन वो विवाद के रामेश रहा है। कि इस अब आपको समय हो जो हैं, आपने देखा सुना है